चुल्लबग वत्तु खंदक 246 और 247 नंबर ये जो सूत हैं उनमें बड़ी खास बात है आपने देखा होगा कुछ लोग लस्टन खाते हैं कुछ लोग लस्टन नहीं खाते ये लस्टन खाने की और लस्टन ना खाने की जो परंपरा है तो टेडिशन है ये बुद्ध के समय से आई हुई है ये बुद्ध ने इसको बताया हुआ है एक वार एक सभा के अंदर जब एक बड़ी परिशादर बड़ी सभा हो रहे थी तो एक भिक्कू दूर बैठा हुआ ता केला बगवान ने पूछा के भिक्को ये जो भन्ते जो भिक्कू है दूर क्यों बैठा हुआ है तो भिक्कू ने का के भन्ते ये इसलिए दूर बैठे हुए है कि इनोंने लेसन खाया है और लेसन की बदवू से किसी को परिसानी ना हो भिक्कू की, किसी को एताज ना हो, इसलिए ये दूर बैठे हुए है तो उन्होंने कहा कि क्या कोई ऐसा पधार्त खाना चाहिए भगवान कहते हैं क्या कोई ऐसा पधार्त खाना चाहिए जिससे सभा में परिसद में किसी को परिसानी हो तो भिक्कोंने कहा कि भंते नहीं ऐसा कोई परिसानी खाना चाहिए तो उन्होंने का कि ठीक है फिर लहसन नहीं खाना चाहिए इससे परसानी होती है और लहसन खाना बंध हो गया सूत नमबर 246 है फिर आरंब कैसे हुआ एक वार जो सारी पुत्र है उनके पेट में दर्द हुआ सारी पुत्र के पेट में दर्द हुआ तो महा मोगलनायन ने पूछा उनसे कि सारी पुत्र ये पेट का दर्द कैसे ठीक होगा तो सारी पुत्र ने कहा कि लहसन खाके ये ठीक हो जाएगा ये बात भगवान के संग्यार में आई तो भगवान ने कहा कि अगर कोई रोगी है तो वो लहसन खा सकता है यानि रोगी है लहसन खा सकता है और फिर लहसन खाना रोगी के लिए वर्चित नहीं था तो यहां तीन बातें इस पस्ट हैं, पहले तो इस पस्ट बात यह है कि कोई भी ऐसा खाना जो किसी सभा में परिशानी पैदा करे, खाली लहसन की बात नहीं है, कोई और भी हो सकता है, जिससे बदू आये, टकार आये, पेट में गैस आये, अफारे आये, या जी मिचल आये, तो वो खाना खा के सभा में नहीं आना है, वर्जित है, दूसरा यह है कि खाना पधात कोई वर्जित नहीं है, अगर वो रोक में फायदा देता है, तो इसको खा सकता है, तो लहसन को खा सकता है, और तीसी सबसे इंपोर्टेंट बात यह है, कि यह सारा खाने का लहसन का ख अगर उसको अच्छा लगता है तो खराब लगता है तो क्योंकि खाने की चीज है तो ये निये बाद में चला कुछ लोग लहसन खाने लगे कुछ लोग नहीं खाने लगे कुछ नहीं का भगवान ने मना किया है कुछ नहीं का भगवान ने कहा है कुछ लोग उसे खाते हैं क कुछ लोग नहीं कहते हैं, मगर ये एक भ्रहम सा फैल गया, लोगों को सही जानकाई नहीं हुई, अगर वो धम को सही तर से जानते, और धम के चुलवक के खुददक वत्तु खंदक का पड़ लेते, 244 और 247 को, तो उन्हें ये पता चल जाता कि लहसन, खाना या ना खाना स अच्छी लगती है, या बाकी वीडियो अच्छी लगी है, और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए, या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए, या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए, या प्रिंट में, किताब में चाबनी चा पर्मिसल लेने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है। उन्हें की बात को सरल भासा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूजी आपकी है, धन्यवाद कर दे अ, तो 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 से अ, टो तो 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 में संखं शरनं कच्छं